नमस्कार, welcome to educationtherapy. दोस्तों, आज हम ऑक्सीजन चक्र के बारे में जानेंगे, यानी साइकिल ऑफ ऑक्सीजन या Oxygen Cycle. अब ये ऑक्सीजन चक्र या Oxygen Cycle का मतलब हुआ कि पृथ्वी में या पृथ्वी पर, पृथ्वी में नहीं कहेंगे, पृथ्वी पर कहेंगे, ये जो ऑक्सीजन एक रूप से बदल के दूसरे रूप में बदलते रहते हैं, यानी अभी गैस के रूप में है, गैस से किसी और रूप में आए और उससे फिर से बदल के वो गैस के रूप में हो गया। तो ये जो चक्रण होता है इसी को ऑक्सीजन चक्रण कहते हैं। जब ऑक्सीजन किसी ना किसी रूप में बदल कर दोबारा अपने रूपों को बदलता रहता है, ठीक है, एक रूप से दूसरे रूप में, दूसरे रूप से तीसरे रूप में, तो इसको कहते हैं ऑक्सीजन चक्रण। अब हमें ये पता है और अगर नहीं भी पता है तो ये हम जान लेते हैं कि हमारे वायुमंडल में जो ऑक्सीजन है लगभग 21% अवेलेबल है, यानी हमारी पृथ्वी पे, अ, जो वायुमंडल है उसमें 21% सभी गैसों की मात्रा में अगर कहें तो 21% ऑक्सीजन ही अवेलेबल है। अब ये होता क्या है, पृथ्वी पर ये जो पृथ्वी का पटल है, या पटल कहेंगे या जो सतह है, यहाँ पे बहुत सारे यौगिक के रूप में ये पाए जाते हैं। अब उनमें ऑक्सीजन भी होता है और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड भी पाई जाती है। अब कार्बन डाइऑक्साइड में आप देखेंगे ये जो ओ है, यानी सी ओ टू लिखते हैं ना, क्या लिखते हैं, सी ओ टू, यही होता है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड। अब इसमें जो ओ है यही तो ऑक्सीजन है, तो ये जो ऑक्सीजन है ये यौगिक के रूप में भी पाया जाता है और धातुओं के सिलिकेटों के रूप में भी पाया जाता है। जैसे अब ये सतह पे हमारी पृथ्वी पे कार्बोनेट के रूप में होते हैं, सल्फेट, नाइट्रेट और बहुत सी रूप में ये ऑक्सीजन जो है हमारी पृथ्वी पे पाए जाते हैं। अब यहाँ पे होता क्या है, अब यहाँ पे कुछ जैविक अणुओं की भी बात कर लेते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, न्यूक्लिक्स या न्यूक्लिक अम्ल जो होते हैं, वसा, ये सब क्या है, ये आवश्यक घटक है। इन सब में भी हमारे क्या होते हैं, ऑक्सीजन होते हैं। जब हम इनके, इसके चक्रण की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑक्सीजन के चक्रण में ये ऑक्सीजन गैस, एक तो हमको पता है O2 क्या है, ऑक्सीजन गैस जो वायुमंडल में हमारे उपलब्ध है, वही ऑक्सीजन गैस हम श्वसन क्रिया में इस्तेमाल करते हैं। तो जब ये श्वसन की क्रिया में हमने इस्तेमाल किया, जंतु लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं। अब श्वसन क्रिया में इस्तेमाल करते हैं, श्वसन क्रिया के बाद या तो ये पानी हो गया, श्वसन क्रिया के साथ साथ पानी का भी रूप होता है। एच टू ओ क्या है, एच टू ओ में जो ओ है वो क्या है, ऑक्सीजन ही तो है। तो श्वसन क्रिया हुआ, श्वसन क्रिया में एच टू ओ भी आता है, H two O, H two O जो है इसमें ऑक्सीजन है। अब एच टू ओ का प्रकाश संश्लेषण हुआ, प्रकाश संश्लेषण का मतलब देखो, प्रकाश संश्लेषण कौन करता है? पौधे करते हैं। अब इसी एच टू ओ का वाष्पन हो जाता है, तो वाष्पन होता है तो ये आसमान में ही जाते हैं, तो ये विखंडित होके फिर से ऑक्सीजन का रूप ले लेते हैं वहाँ ऊपर जाते ही, ठीक है, विखंडन होता है इनका और ये फिर से ऑक्सीजन का रूप ले लेते हैं। यहाँ पे श्वसन में क्या करते हैं हम? श्वसन में हम कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, ठीक है। तो जब जंतु श्वसन करते हैं और पौधे श्वसन करते हैं, देखिए पौधे श्वसन किए तो क्या निकलेगा? पानी, कार्बन डाइऑक्साइड, ये चीज़ें निकलेंगी, सॉरी ऑक्सीजन निकलेगा, ठीक, तो वो भी वायुमंडल में मिल गया। दूसरा, जब जंतु श्वसन करेंगे तो जंतु श्वसन करेंगे तो क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा। अब कार्बन डाइऑक्साइड गया, ये भी क्या हुआ? अब ये कार्बन डाइऑक्साइड जो निकलेगा इसका इस्तेमाल कौन कर लेगा? पौधे कर लेंगे। पौधे इसको ग्रहण कर लेंगे, ऑक्सीजन फिर से निकाल देंगे। फिर वो कहाँ गया? फिर से वो चला गया हमारा वायुमंडल में। दूसरा, जब पौधे इस्तेमाल करते हैं तो पौधे इसका एक कार्बनिक अणु भी बनाते हैं साथ साथ, जिसको ग्लूकोज कहते हैं, C six H twelve O six, ये कार्बनिक अणु भी बनता है। इसका इस्तेमाल फिर जो जंतु हैं या जो जीव हैं वो इसका इस्तेमाल कर लेते हैं फिर से किसमें? ऊर्जा प्राप्त करने में। ऊर्जा प्राप्त करेंगे तो श्वसन करेंगे, श्वसन करेंगे तो ऊर्जा खपत भी होगी, ठीक है। तो ये क्रिया जो है ये ऐसे चलती रहती है, तो इसी को हम कहते हैं ऑक्सीजन साइकिल, ठीक है। यहाँ पे जो ऑक्सीजन साइकिल है या ऑक्सीजन का चक्र है ये कुछ इसी तरह से हमेशा चलता रहता है। उम्मीद है आपको ये ऑक्सीजन का चक्र जो है, ऑक्सीजन चक्र जो है ये समझ में आया होगा। कहीं कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।